Hello everyone, welcome to the online session of Azad High School. आज हम करेंगे Class 4th के Real English का चैप्टर नंबर 5, जिसका नाम है The Adventures of Little Al. Al यहाँ पे निकनेम है the famous inventor Thomas Alva Edison का, उसके बारे में पढ़ेंगे इसमें। तो स्टार्ट करते हैं। Thomas Alva Edison is one of the best known inventors in history. He was the youngest of the seven children of his parents and everyone called him Al. Thomas Alva Edison एक बहुत ही जाने माने इन्वेंटर यानी कि आविष्कारक में से एक थे और उनके बचपन में वो अपने पेरेंट्स के सात बेटों यानी कि बच्चों में से आ, सबसे छोटे वाले थे और सब उनको एल करके पुकारते थे। Young Al was a weak and fragile child with an unusually large head. जो छोटा एल था वो बहुत ही कमज़ोर था और बहुत ही ज़्यादा नाजुक था और उसका एक बहुत ही अजीब सा बड़ा सा सर था। For some years he was not allowed to go to school because of his poor health. क्योंकि वो बीमार रहता था, उसकी जो स्वास्थ्य था वो अच्छा नहीं होता था, इसलिए काफ़ी टाइम तक उसे school जाने से उसको वंचित रखा गया। Al was poor at studies. Once a teacher said in front of his mother that he was addled. अब जो एल था वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर था स्टडीज़ में। एक बार तो उसकी माँ के सामने ही उसके टीचर ने कह दिया कि इसको कुछ नहीं आता जाता, ये बहुत ही कंफ्यूज्ड बच्चा है। तो उसकी माँ खुद भी एक टीचर थी। She decided to withdraw Al from school and educate him at home. तो उसने क्या डिसाइड किया कि वो school से उसको निकालेगी और घर पे ही खुद पढ़ाएगी। As a boy, Edison's curiosity and daring led him into unusual adventures. Boy यानी कि बाल अवस्था में जो एडिसन था उसकी उत्सुकता और उसकी बहादुरी उसको अजीब से ही रोमांचक कार्यों में ले जाती थी। छः साल की उम्र में वो एक दिन गायब हो गया। After an anxious search his father found him sitting in a nest he had made in a barn. जब उसके बाप ने उसको ढूंढा तो उसने पाया कि वो एक बार्न में जाके, बार्न होता है एक फार्म, वहाँ पे उसके पिताजी ने उसको एक नेस्ट यानी कि घोंसले के ऊपर बैठा हुआ पाया। उस नेस्ट में उसने गूस के अंडे और हैन के अंडों का कलेक्शन कर रखा था और उसने एडिसन ने देखा था कि गूस कैसे अपने अंडों पे बैठ के उनको फिर फोड़ता है, उसमें से चूज़े निकालता है बच्चे। तो वो भी यही सेम चीज़ ट्राई करना चाहता था, इसलिए उसने अंडे कलेक्ट किए और ख़ुद उन पे बैठ गया।
Though Edison did not attend school regularly, he used to read every book in his reach. His parents were educated and refined people with a good library at home. हालांकि एडिसन ने school रेगुलरली अटेंड नहीं किया था, लेकिन उसको जितनी भी बुक्स मिलती थी वो पढ़ता रहता था। उसके पेरेंट्स जो थे वो वेल एजुकेटेड और अच्छी फैमिली के थे, तो उन्होंने घर पे ही एक लाइब्रेरी बना रखी थी। He read voraciously mostly books on history and science. वो ज़्यादातर रेगुलरली या ज़्यादा मात्रा में बुक्स पढ़ता था हिस्ट्री और science की। He even tried reading scientific books that were beyond the grasp of a child. वो साइंटिफिक बुक्स भी पढ़ता था जो एक छोटे बच्चे की आ, समझ के परे हैं, लेकिन फिर भी वो उन्हें पढ़ता था। और उसने अपने घर पे ही एक क्या जो सेलर यानी कि जो नीचे का होता है आपका स्टोर रूम टाइप का होता है, वहाँ पे ही उसने क्या अपनी स्मॉल एक लेबोरेटरी सेट कर रखी थी जब वो दस साल का था। Every time he read about an experiment in a science book, he would try it in his laboratory. जितनी बार भी वो science की बुक में कोई एक्सपेरिमेंट पढ़ता था वो अपनी लैब में जाके उसे ट्राई करता था। He had collected around 200 bottles of chemicals and arranged them carefully on the shelf of his cellar lab. उसने कम से कम 200 बॉटल्स ऑफ केमिकल्स कलेक्ट कर रखी थी और उसको बहुत ही अच्छे से सजा के रखा था जो उसकी शेल्फ थी लैब की उन पे। और सबके ऊपर उसने क्या लेबल करके रखा था? पॉइजन, ताकि कोई भी उसे छेड़े या डिस्टर्ब ना करे। The experiments consumed the boy's pocket money rapidly. अब वो जितने भी एक्सपेरिमेंट करता था उसमें उसकी सारी पॉकेट मनी ख़त्म हो जाती थी। Soon he started working as a news boy, though his parents objected to this. उसने क्या किया, एक न्यूज़ बॉय का काम करना स्टार्ट कर दिया। हालांकि उसके पेरेंट्स को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं था, लेकिन एडिसन ने क्या कहा कि न्यूज़ बॉय बन के एक तो वो पैसे कमा लेगा जितना उसे एक्सपेरिमेंट्स के लिए चाहिए, और बिसाइड वो न्यूज़पेपर और मैगजीन फ्री की भी पढ़ सकता है। He was soon selling periodicals on the local train and traveled between Port Huron, where he lived, and Detroit, a business center. जल्दी वो जो पीरियोडिकल्स थे यानी कि मैगजीन्स या न्यूज़पेपर्स थे वो बेचने लग गया लोकल ट्रेन में, और वो ट्रैवल करने लगा कहाँ से कहाँ तक, पोर्ट ह्यूरॉन जहाँ वो रहता था वहाँ से डेट्रॉइट तक, एक बिजनेस सेंटर तक। This train has a disused smoking compartment which was given to Edison to keep his papers. उस ट्रेन में एक, जो पहले एक स्मोकिंग कंपार्टमेंट हुआ करता था, अब उसका कोई इस्तेमाल नहीं करता, तो वो उसको कंपार्टमेंट एडिसन को दे रखा था ताकि वो वहाँ अपने पेपर्स रख सके। He kept his paper there, but besides that he also transferred his laboratory from the cellar and set up it on the train.
बिसाइड उसने वो पेपर्स तो रखे ही रखे, पर जो अपनी लैब उसने सेलर में अपने घर में बना रखी थी वो उसने ट्रांसफ़र करके कहाँ डाल दी, ट्रेन के उस कंपार्टमेंट में। एट द एज ऑफ 14, 14 साल की उम्र में Edison became a striking example of overcoming hardship to pursue knowledge. 14 साल की ही उम्र में वो एक बहुत ही बड़ा एग्जाम्पल बना लोगों के लिए कि कैसे मेहनत करके नॉलेज गेन की जा सकती है। One day the train was running fast over a piece of poorly laid track. As the train jolted violently, a stick of phosphorus was jarred from its shelf, fell on the floor and burst into flame. एक दिन क्या हुआ, ट्रेन एक टूटी फूटी, अ, पटरी पे चल रही थी तो अचानक से उसमें धक्का लगा, जिसके कारण जो शेल्फ पे रखा एक स्टिक ऑफ फॉस्फोरस था, अ, जो उसका बॉटल ऑफ जार था, वो गिर गया और उसकी वजह से वो आग लग गई। कंपार्टमेंट पूरी तरह से आग में जल गया। The boy tried hard to quench the blaze. लड़के ने उस आग को बुझाने की बहुत कोशिश की। The train conductor quickly rushed in with water and saved the compartment. फिर वहाँ पे जल्दी से ट्रेन कंडक्टर आया पानी लेके और उसने कंपार्टमेंट की आग को बुझा दिया। नेक्स्ट स्टेशन पे Edison along with his equipments and papers was thrown out of the train. Next station पे एडिसन उसके जितने भी इक्विपमेंट और पेपर थे उसके साथ उस, अ, ट्रेन कंडक्टर ने उसको वहाँ पे फेंक दिया। ट्रेन वहाँ से चली गई और वो बेचारा वहीं प्लेटफॉर्म पे रह गया, अपनी आँखों में निराशा के आँसू भरता हुआ। After the accident, the furious train conductor has boxed Edison in the ear so severely that he started growing deaf. उस एक्सीडेंट के बाद जो ट्रेन कंडक्टर था उसने इतनी ज़ोर से एडिसन के कान के पास घूसा मारा था जिसकी वजह से वो क्या हो गया, बहरा होना स्टार्ट हो गया। बट उसने अपनी डेफनेस को एक हैंडीकैप नहीं समझा, ठीक है। उसने इसको क्या कहा कि अच्छा है, ये मुझे हेल्प करेगा कंसंट्रेट करने में अपने काम पे, ताकि उसके आजू-बाजू जितनी भी शोर शराबा होगा अब उसको वो सुनाई नहीं देगा, ठीक है, वो आराम से अपने एक्सपेरिमेंट कर सकता है। Edison's next career was a telegraph operator. आगे उसने नेक्स्ट जॉब किसकी की, टेलीग्राफ ऑपरेटर की। As a news boy on a train, he had once saved the child of a station agent from being hit by a boxcar. एक दिन जब वो न्यूज़ बॉय था तो उसने एक बच्चे को बचाया था एक जो बोगी है ट्रेन की उससे टकराने से, और वो बच्चा किसका था, एक स्टेशन एजेंट का। तो एज अ रिवॉर्ड उस स्टेशन एजेंट ने उसे आर्ट ऑफ टेलीग्राफी सिखाई और फिर उसको अपना ऑपरेटर बना दिया।
Edison never stopped experimenting. उसने कभी भी एक्सपेरिमेंट करना स्टॉप नहीं किया और उसने बहुत सी न्यू न्यू मशीन्स भी बिल्ड की। Many years later he set up a factory of inventions. बहुत सालों बाद उसने खुद की फैक्ट्री उसने सेटअप की जहाँ पे वहाँ पे इन्वेंशंस करता था। उसने बहुत से हंड्रेड ऑफ मैन एम्प्लॉय किए और वो सारे ही इन्वेंशन करने में बिजी रहते थे। He worked as hard as his employees, often 18 out of 24 hours of the day. वो बहुत ही ज़्यादा मेहनत करता था अपने एम्प्लॉय के साथ साथ खुद भी वो 24 घंटे में से 18 घंटे काम करता रहता था। एक बार एक फायर लग गई उसकी फैक्ट्री की बिल्डिंग में, लेकिन उसने आंसर क्या दिया, उसने उन, आ, जो लीपिंग फ्लेम्स थी, वो जो आग थी, उसकी तरफ देखते हुए कहा कि हम फिर से इसको दोबारा रिबिल्ड करेंगे, फिर से इसको बनाएंगे। Edison's factory turn out hundred of inventions. उसने अपनी फैक्ट्री में हंड्रेड ऑफ इन्वेंशंस बनाए, जिसमें सबसे वैल्यूएबल इन्वेंशंस कौन-कौन से थे? जो इलेक्ट्रिक लाइट थी वो, द फोनोग्राफ, फोनोग्राफ यानी कि एक वॉइस रिकॉर्डर और मूविंग पिक्चर, ये तीन उसके सबसे वैल्यूएबल इन्वेंशंस में से एक थे। फोनोग्राफ जिसको साउंड रिकॉर्डर कहते हैं, उसने पॉसिबल किया है म्यूज़िक जो रिकॉर्ड करके ऑन अ वैक्स डिस्क में डिस्ट्रीब्यूट करवाना, यानी कि तब के ज़माने में जो वैक्स डिस्क होती थी उसमें रिकॉर्डेड होता था म्यूज़िक। मूविंग पिक्चर जिसका उसने इन्वेंशन किया था, आजकल उससे डेवलप होती हैं मूवीज़। ऐसा कोई और इन्वेंटर नहीं होगा जिसने हमारी डेली लाइफ्स में इतना सब कुछ एंटरटेनमेंट से चीज़ें भर दी, जिस तरह से किसने की है, थॉमस एल्वा एडिसन ने। तो ये था हमारा चैप्टर। अब हम करेंगे इसके कॉम्प्रिहेंशन पार्ट को। Choose the correct answer. Little Al was not allowed to go to school for some year because, तो इसमें आएगा इसकी पुअर हेल्थ की वजह से। सेकंड है where did Edison's father find him after he went missing one day, तो यहाँ आएगा इन दी बार्न। थर्ड है where was Edison living when he become a news boy, तो यहाँ आएगा पोर्ट ह्यूरॉन। फोर्थ है द फोनोग्राफ वॉज, यहाँ आएगा C a sound recorder. A two है आपका sequence the event in Edison's life. जैसे जैसे उसकी लाइफ में जो इवेंट होते गए हैं उसको सीक्वेंस करना है। तो सबसे पहले आएगा Edison's mother withdraws him from school. Second आएगा Edison tries to hatch eggs by sitting on them. Third आएगा he sets up a laboratory in the cellar of his room. Fourth आएगा Edison is thrown out of the train. Fifth आएगा Edison learns telegraphy. And sixth आएगा Edison sets up a factory of inventions.
नेक्स्ट हम करेंगे answer these questions. Question number 1 है, why did Edison's mother withdraw him from school? Edison की माँ ने उसे school से क्यों निकाल दिया था? तो इसमें आप लिखेंगे, Edison's mother withdrew him from school after a teacher described him as adult. Question number 2 है, what was Edison trying to do sitting in the barn? Edison barn में बैठकर क्या करने की कोशिश कर रहा था? तो इसमें आप लिखेंगे, in the barn Edison was trying to hatch eggs by sitting on them. Question number 3 है, why did Edison label the bottles of chemicals poison? Edison ने जो केमिकल की बॉटल थी उन पे पॉइजन क्यों लिख रखा था? तो इसमें आप लिखेंगे, Edison labelled the bottles poison so that no one else would handle और disturb them. Question number 4 है, what was Edison's reason for choosing to become a newsboy? Edison ने क्या रीज़न दिया न्यूज़ बॉय बनने के लिए? तो इसमें आप लिखेंगे, by becoming a newsboy Edison could earn all the money he needed for his experiments. He could also read newspapers and magazines for free. Question number 5, how did Thomas Edison become deaf? वो बहरा कैसे बन गया था? तो इसमें आप लिखेंगे, after Edison's chemical caused a fire in the train compartment, the furious conductor of the train boxed him hard on the ear. This made him deaf. Question number 6, when did Edison say we will begin rebuilding tomorrow? What does this tell us about his nature? Edison ने कब ये कहा था कि हम कल फिर से इसको रीबिल्ड करेंगे, और ये हमें उसकी किस नेचर के बारे में बताता है? तो इसमें आप लिखेंगे, Edison said this after a great fire destroyed many of his factory buildings. This shows his determination to never be defeated by challenges. Question number 7, how different would your life have been without Edison's invention? इस क्वेश्चन में पूछा है कि आपकी लाइफ किस तरीके से डिफरेंट होती अगर, अ, एडिसन ने वो चीज़ें इन्वेंट नहीं की होती। तो इसमें आप लिखेंगे, our life would be very different if Edison's inventions was not there. We would not have been had the electric bulb, the video films to entertain us, or the sound recorder or music to entertain ourselves.
नेक्स्ट आती है आपकी वोकेबलरी। इसमें कुछ आपको सिक्स फैमिलीज ऑफ वर्ड दिए हुए हैं और ईच फैमिली में पांच मेंबर आते हैं। आपको उसको आइडेंटिफाई करना है और हर एक फैमिली में लिखना है। अब ये फैमिली किस तरीके से बनी हुई है मैं कुछ बताती हूँ आपको। जैसे फर्स्ट फैमिली में इन लोगों ने कुछ इंपॉर्टेंट science के टर्म्स लिखे हुए हैं, chemicals, experiment, science, lab, phosphorus, ये सभी किससे रिलेटेड हैं? आपकी केमिस्ट्री या केमिकल लैब से। उसी तरीके से सेकंड फैमिली में हम वो चीज़ें ऊपर बॉक्स में से ढूंढेंगे जो उसकी इन्वेंशंस आती हैं, जैसे कि radio, telephone, telegraph, electric bulb and phonograph. ये आ गई सेकंड फैमिली। तीसरी फैमिली में हम वो चीज़ें डालेंगे जो रिलेटेड है फायर से, यानी कि जो आग लगी थी। तो इसमें हम लिखेंगे blaze, smoke, flame, fire, quench. Fourth family में हम वो चीज़ें लिखेंगे जो बताती है हमें एल के बारे में, यानी कि एडिसन के बारे में, वो कैसा था। तो इसमें हम लिखेंगे weak, fragile, strong, deaf, handicap. Fifth family में हम लिखेंगे ट्रेन और प्लेटफॉर्म, कोच, कंडक्टर, इन सब के बारे में, ठीक है। तो इसमें आएगा आपका box car, platform, train, coach, conductor. और सिक्स्थ फैमिली में आएगा जो वो न्यूज़पेपर बेचता था, डेली न्यूज़पेपर, मैगजीन्स वगैरह, वो सब। तो इसमें आप लिखेंगे newspaper, magazine, periodical, news boy, weekly, ठीक है। नेक्स्ट है मेकिंग न्यू वर्ड्स। पीछे सफिक्स लगा के आप कोई एक नया वर्ड बना सकते हैं। जैसे इन्वेंट एक वर्ड होता है, उसके पीछे आई ओ एन लगा दिया तो क्या बन गया नया वर्ड? इन्वेंशन। उसी के साथ हार्ड एक वर्ड होता है, उसके आगे शिप लगा दिया तो क्या बन गया? हार्डशिप। वैसे ही ऑपरेटर और टीचर है। ऐसे ही आपने पीछे सफिक्स लगा के ये नए वर्ड बनाने हैं। आई ओ एन लगा के आपको दो वर्ड दिए हुए हैं, क्रिएशन और education. आपने दो और वर्ड लिखने हैं इसमें, डिक्टेशन और दूसरा प्रेजेंटेशन। सेकंड है शिप सफिक्स लगाना है, तो हार्डशिप एंड रिलेशनशिप दिया हुआ है। इसके अलावा आप लिखेंगे फ्रेंडशिप एंड स्कॉलरशिप। नेक्स्ट आपको N E S S suffix लगाना है, तो इसमें आपको दो दिए हैं, डेफनेस एंड क्लेवरनेस। इसके अलावा आप लिखेंगे हार्डनेस एंड थिकनेस। आगे आपको ओ आर सफिक्स लगाना है, इसमें आपको दे रखा है ऑपरेटर और इंस्पेक्टर। इसके अलावा आप लिखेंगे एडवाइज़र एंड क्रिएटर। नेक्स्ट आपको दे रखा है ई आर सफिक्स लगा के, तो इसमें आपको टीचर और रिकॉर्डर गिवन है। तो इसके अलावा आप दो चीज़ें लिखेंगे, ओपनर एंड स्टिकर।
अब हम ग्रामर देखेंगे। Talking about the age. To talk about a person's age we use the kind of expression highlighted. अगर किसी की एज के बारे में हमने बात करनी होती है तो हम कुछ इस प्रकार से लिखते हैं। At the age of six he went missing, यानी कि छः साल की उम्र में वो गायब हो गया। ईयर्स ओल्ड, मैं नौ साल का हूँ। She is fourteen, वो चौदह साल की है। इस तरीके से हम लिखते हैं और आगे क्या लगाते हैं, एट। ठीक है, इन और ऑन कभी भी एज के आगे नहीं लगता है, हम हमेशा क्या यूज़ करते हैं, एट। ठीक है, तो यहाँ पे आपको कुछ एक्सप्रेशन दिए हुए हैं समवंस एज के बारे में, जब वो पास्ट में बात करना हो, प्रेजेंट में बात करना हो या फ्यूचर में, तब भी हम क्या लगाते हैं, at the age of six at लगाते हैं हमेशा। ठीक है, अगर सिंपली आपको पहले कुछ शॉर्ट में लिखना हो, जैसे पूरा ना लिख के सीधा सतीश वॉज ट्वेल्व, वो बारह का था दो हज़ार तेरह में, तो था वॉज लग गया, प्रेजेंट के लिए इज़ लगता है और फ्यूचर के लिए will be. उसी तरीके से आपने करेक्ट एक्सप्रेशन लिखना है फिल इन द ब्लैंक्स में। ठीक है, और एज भी आपने बतानी है कि इसमें क्या होगी। तो फर्स्ट आपको दे रखा है यहाँ पे, the prince went to live with his uncle at the age of four. ठीक है, ब्रैकेट में फोर दिया है इसलिए हम लिखेंगे at the age of four. Next है Michael Jackson was dash when he performed on stage, bracket में टेन दिया है तो हम क्या लिखेंगे, Michael Jackson was ten years old. यहाँ पे वॉज लगा हुआ है ना आगे, इसलिए ten years old when he first performed on stage. Next है आपको third, next year I will be dash. अब इसने कहना है कि मैं ग्यारह साल का हो जाऊंगा, तो इसमें आप क्या लिखेंगे, next year I will be eleven years old. Fourth part है आपका, their elder daughter is dash and their younger daughter is dash. तो इसमें आप क्या लिखेंगे, ये आपको प्रेजेंट टेंस में दिया है तो इसमें आप लिखना है their elder daughter is seventeen and their younger daughter is thirteen. Next fifth part आपको दिया है children below dash can not join the team. आठ साल बताना है तो आप लिखेंगे children below eight can not join the team. ठीक है, अब यहाँ पे सिंपल पास्ट के कुछ सेंटेंसेस आपको बताए गए हैं जो आपकी स्टोरी में आए हैं, ये सारे हैं। ठीक है, तो पास्ट के जो भी सेंटेंसेस होते हैं उनमें हम वर्ब क्या लगाते हैं, वॉज, या फिर जो भी हमारे वर्ब्स होते हैं उनका थर्ड फॉर्म लगता है, जैसे वर्कड, केप्ट, नेक्स्ट फेल लग जाता है, सेव्ड लग जाता है, टॉट हो जाता है। ठीक है, इसके सारे सेकंड फॉर्म लगते हैं। तो tick the correct options that they are in the simple past tense, cross one they are not. यहाँ पे आपको कुछ सेंटेंसेस दिए हैं, आपने टिक करने हैं, वो आपको पास्ट टेंस में दिए हैं और क्रॉस करने हैं जो पास्ट टेंस में नहीं है।
नंबर वन में दिया है I met Divya in the library. अब ये मीट का मेट है यानी कि सेकंड फॉर्म, तो ये क्या है, पास्ट में, तो ये इस पे आप टिक करेंगे। सेकंड है India will play in Australia next year. ये विल लगा है, दैट मीन्स ये फ्यूचर है, तो इसको आप क्रॉस करेंगे। Third, the children went to their uncle's house last weekend. तो वेंट, वेंट क्या है, पास्ट की बात की है, गो वेंट गॉन, तो ये वेंट क्या है, गो का सेकंड फॉर्म है, तो ये पास्ट में है, तो इस पर आप टिक करेंगे। Fourth, I get up at six o'clock every day. तो ये तो उसने सिंपल प्रेजेंट की बात की गई है, तो ये भी क्रॉस करेंगे। नेक्स्ट फिफ्थ है the teacher did not ask us to write in the text book. अब did not, ये जो did not होता है ये हमेशा पास्ट में लगता है, डिड, ठीक है, तो इसको आप टिक करेंगे। नेक्स्ट सी थ्री है complete the following story using the past tense forms in the of the verbs in the bracket. Bracket में जो वर्ब दिए हैं उसका पास्ट टेंस फॉर्म आपने लिख के इसको स्टोरी को कंप्लीट करना है। तो जैसे जैसे मैं बताती जाऊंगी आप लिखते जाएंगे। Florence Nightingale was born in 1820. She liked books. She always helped others. She decided to become a nurse and became successful in that profession. हर किसी का आपने सेकंड फॉर्म लिखना है। During a war, Florence ran a hospital for soldiers. At first, the hospital was very dirty. The soldiers got very sick there. She worked hard to keep them from dying. She cleaned the place. At night, she carried a lamp to light her way as she worked. She came to be known as the lady with the lamp. She saved thousands of lives. जितने भी वर्ब ब्रैकेट में थे उनके आपने सबके सेकंड फॉर्म लिखने थे। आगे हैं आपके लिसन एंड स्पीकिंग, तो ये तो जस्ट आपको बताना है, इसको पढ़ना है और लिखने हैं कि इसमें क्या-क्या आएगा। तो listen carefully to your teacher and read out the passage and write the words in the blank. तो मैं आपको वर्ड्स बताती जाऊंगी, आप लिखेंगे। Ramana Athreya is an Indian bird watcher. He recently made a rare discovery. Ramana spotted a brand new species of bird. He found a small colorful bird in a forest.
In the summer of 2016, Ramana studied the bird closely. He took photographs, made note and also collected feathers of the bird. When all these were presented to scientists, they agreed that this was indeed a new species. Ramana was the first to discover a new type of bird in India in the past 50 years. आगे, there was a tribe called Bugans near the area where Ramana found the bird. He named the bird after them. Ramana and a team of scientists plan to do more research and look for new types of animals. They are excited about the idea of discovering new butterflies, reptiles, insects and plants. Okay. तो ये स्पीकिंग के आपको दिए हैं कि आपने कैसे बात करनी हो। This is the discussion between the two classmates. तो ये हम रहने देते हैं। तो यहाँ आपका ये चैप्टर ख़त्म होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डिफ़िकल्टी हो तो हमें मैसेज या कमेंट करना ना भूलें। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you very much and have a nice day.